आज हम आपको बताएंगे आखिर क्यों लाइलाज होता जा रहा है टीबी टीबी की विमारी का इलाज बेसर होता हुआ नजर आ रहा है टीबी देने वाले बैक्तिरिया ने खुट को बहुत दाकतवर बना लिया है जल्द ही उसे मानने में मौदूदा सभी दवाईया बेसर साबित हो सकती है भारते वैग्यानिकों की मताविक बैक्तिरिया ने अपने जीर में इस तरह से उत परिवर्तन किया है कि बैडक्रुलाइन जैसी नई दवाईया भी नाकाम हो रही है इससे भी जाला दुखत की बात यह है कि प्रतिरोदक MDR की पहचान के लिए भारत में जो कित और टक्नीक उपलब्ध है वैं बैक्तिरिया की पहचान करने में पूरी तरह से सक्षम नहीं है एक वग्यानिक शोड जनरल Frontiers in Microbiology के ताजा आंक में प्रकाशित ताजा एक रिपोर्ट में कहा गया कि TB के बैक्तिरिया ने अपने DNA में कई तरह के बदलाब की है इस शोड को करने में बैंगलूरी सिद इंस्टिटूट ऑफ बायो इन्फॉर्मेटिक्स इंडियन कॉंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च विश्वेदाले के शोड करता शामिल है जालमा कुछ संसान के डॉक्टर डी एस चौहान कहते हैं शोड के दौरन MTB का परिक्षन किया गया तो पता चला कि बैक्तिरिया के जीन में 12,000 से ज़्यादा परिवर्टन आ चुके हैं MTB के खिलाब सबसे ज़्यादा सफल दवा बेड़कुलाइन है लेकिन TB की बिमारी देने वाले बैक्तिरिया का जीन RV0678 इस दवा के खिलाब प्रतिरोध का काम करें दवा प्रतिरोध तक इस जीन के कई अन्य रूपी मिले हैं लेकिन इस दवा को केंज स्वास्त विबाग TB के इलाज में इस्तेमाल करता आ रहा है